तस्वीरें ऐसी है कि ना तो हम इन्हें दिखा सकते हैं और ना ही आप देख सकते हैं, लेकिन इस तस्वीर की कहानी शब्दों में ज़रूर बयां कर सकते हैं। तस्वीर में एक महिला है जो नब्बे फीसदी जल चुकी है। महिला की यह हालत की है प्रदीप बिश्नोई नाम के युवक ने। प्रदीप जेल में था, आरोप था महिला के रेप का। जमानत पर बाहर आते ही प्रदीप ने पीड़िता को आग के हवाले कर दिया। दरअसल पीड़िता ने दो साल पहले आरोपी प्रदीप बिश्नोई के खिलाफ बलात्कार का मुकदमा दर्ज करवाया था, जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया था। हाल ही में आरोपी जमानत पर बाहर आया और पीड़िता से बदला लेने के लिए उसकी तलाश शुरू कर दी। हैरानी की बात तो ये है कि दुष्कर्म आरोपी ने पीड़िता को पंद्रह दिन पहले ही जान से मारने की धमकी दी थी। पीड़िता की नानी ने पुलिस में मुकदमा दर्ज करवाया है कि आरोपी दीवार फांदकर घर में घुसा और फिर पीड़िता को आवाज लगाकर बुलाया और जैसे ही वो बाहर आई उसने केरोसिन तेल डालकर पीड़िता को आग के हवाले कर दिया।
कर रखी मैं। और लास्ट तारीख को आ रही बेटी, लास्ट तारीख पर माने पंद्रह दिन हो गया धमकी दे मारने की, और मारने की धमकी आई दे हो तो मैं जेल में ही कौन जाऊँ, मैं तो कांड करके जाऊँ। और वो कांड मारे परसों रात ने मेरी बेटी को ऊपर कर दिया।
पीड़िता को गंभीर हालत में बीकानेर के सरकारी अस्पताल में रेफर किया गया है, जहां डॉक्टरों ने बताया कि आग लगने से पीड़िता करीब नब्बे फीसद तक झुलस चुकी है और उसकी हालत बेहद गंभीर बनी हुई है।
शीतल जो महिला थी उनको जलने की घटना हुई। उनके परिवारजन द्वारा इस संबंध में प्रकरण दर्ज करवाया गया, जिसमें कि उन्होंने पूर्व में महिला के द्वारा किसी के विरुद्ध तीन सौ छिहत्तर का प्रकरण दर्ज करवाया गया था, जिसमें कि कोर्ट में उनके बयान हो चुके हैं और कोर्ट में न्यायिक प्रक्रिया में प्रकरण चल रहा है। उन्हीं के उसी के जो आरोपी हैं उसी के खिलाफ ये प्रकरण पुनः।
पीड़िता की नानी की शिकायत पर आरोपी प्रदीप बिश्नोई को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और फिलहाल उससे पूछताछ की जा रही है। घर के आसपास लगे सी सी टी वी कैमरे में भी युवक की तस्वीरें कैद हुई है, जिसमें युवक मोटरसाइकिल पर आता हुआ दिखाई दे रहा है और ब्यूटी पार्लर के बाहर लगे सी सी टी वी फुटेज में युवक घर से बाहर भागता हुआ भी दिखाई दे रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, rajasthan tak.